नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। तो दोस्तों, नई नई ड्राइवर की वैकेंसीज़ के लिए, सभी तरह की जॉब्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को नीचे लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे साथ जुड़े रहें ताकि नई नई जॉब्स की अपडेट आप पर सबसे पहले पहुंच जाए। लाल बटन दबाने के बाद साइड में जो घंटी का निशान आता है उसको भी एक बार दबा दें, जिससे कि सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे पुलिस विभाग में बम्पर भर्ती निकली है। जो भी विद्यार्थी पुलिस विभाग की आशा करके इतने सालों से लगन से तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। पुलिस डिपार्टमेंट, ठीक है, जिसने कांस्टेबल के पदों के लिए चार हज़ार के समथिंग वैकेंसी निकाली है, जो वैकेंसी बढ़ भी सकती है। ठीक है दोस्तों, पे स्केल की बात करें कितना वेतन आपको दिया जाएगा, तो आपको बीस हज़ार रुपये और उन्नीस सौ ग्रेड पे के साथ आपको ये वेतन दिया जाएगा। ठीक है, क्वालिफिकेशन की बात करें अगर हम कि शैक्षणिक योग्यता क्या होगी इस वैकेंसी में, तो दसवीं और बारहवीं पास विद्यार्थी इसके लिए अपने आवेदन कर सकते हैं। ध्यान से सुनिएगा, दसवीं और बारहवीं पास विद्यार्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उम्र की बात करें, अधिकतर युवाओं को ये संकोच रहता है कि हमारी उम्र में कितनी छूट मिलेगी हमको, या फिर कितनी हमारी आखिरी उम्र है जिससे कि हम अप्लाई कर सकते हैं। तो मिनिमम उम्र, सबसे कम उम्र जो है वो अट्ठारह वर्ष है। अट्ठारह वर्ष से अगर कम है आप तो आवेदन नहीं कर पाएंगे। ठीक है, और जो अनरिजर्व कैटेगरी के जो विद्यार्थी हैं, जो सामान्य जाति में आते हैं पुरुष, उनके लिए तैंतीस साल अधिकतर उम्र, मतलब अधिकतम उम्र, मतलब लास्ट जो एज है वो है तैंतीस वर्ष अनारक्षित वाले जो सामान्य कैटेगरी में आते हैं। और जो S C, S T, O B C या फीमेल जो हैं किसी भी कैटेगरी की, उनके लिए अड़तीस वर्ष है लास्ट डेट। ठीक है, लास्ट जो उम्र है वो अड़तीस वर्ष है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो छः सौ पचास रुपये प्लस चालीस या पचास रुपये पोर्टल फ़ीस, मतलब साढ़े छः सौ रुपये, साढ़े छः सौ रुपये मान के चलिए आप कि आपकी जो है फ़ीस होगी जनरल और ओबीसी वालों की फॉर्म भरने की, और एस सी एस टी वालों की साढ़े तीन सौ रुपये। तो ये आपकी एप्लीकेशन फ़ीस होगी फॉर्म भरने की। ठीक है, सिलेक्शन कैसे होगा? सबसे पहले आपकी एक लिखित परीक्षा होगी जो सीबीटी मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के द्वारा होगी। एक ऑनलाइन टेस्ट होगा जिसके द्वारा आपकी एक लिखित परीक्षा होगी। उसके बाद आपकी पीईटी होगी, फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है, जिसमें आपकी हाइट, हेल्थ, चेस्ट वगैरह नापा जाएगा। फिर आपकी एक रनिंग होगी, रनिंग में आपसे दौड़वाया जाएगा, आठ सौ मीटर आपकी रनिंग होगी। ठीक है, वो आपको रनिंग क्वालिफाई करनी है। रनिंग क्वालिफाई करने के बाद आपका जो है मेडिकल होगा, और मेडिकल में क्वालिफाई होने के बाद आपको जो है सिलेक्शन दे दिया जाएगा और आपको ट्रेनिंग के लिए सीट अलॉट कर दी जाएगी। अप्लाई मोड आपका ऑनलाइन रहेगा, ऑनलाइन आपको आवेदन करना है। ठीक है, जो अपने नज़दीकी ऑनलाइन पोर्टल पे जाके कर सकते हैं। जॉब लोकेशन मध्य प्रदेश रहेगा, मध्य प्रदेश में वैकेंसी है, बहुत ही ज़्यादा वैकेंसी है, चार हज़ार जो आगे बढ़ सकती है। ठीक है, Official वेबसाइट है इसकी, जो मेन वेबसाइट है जहाँ पे आप इसकी अपडेट चेक कर सकते हैं वो W W W dot P B dot M P dot G O V dot in. इस वेबसाइट पे जाके आप जो है जो भी अपडेट मिलती है, जो भी वैकेंसी रिलेटेड अपडेट है वो आप पा सकते हैं।
इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो स्टार्टिंग कब से होगा फॉर्म भराना, तो 24 दिसंबर 2020 से इसके फॉर्म भराना स्टार्ट हो जाएंगे। लास्ट डेट की बात करें तो अप्लाई करने की आखिरी तारीख 7 जनवरी 2021 होगी। Last date of correction of online form, जब आपका ऑनलाइन फॉर्म आप भरते हैं और अगर कुछ में कुछ मिस्टेक हो जाती है या फिर उसमें कुछ करेक्शन की गुंजाइश होती है तो वो आप 12 जनवरी 2021 तक उसको करेक्शन कर सकते हैं। एग्ज़ाम डेट आपकी परीक्षा जो है वो 6 मार्च 2021 में, 21 में मार्च में 6 तारीख को आपकी एग्ज़ाम होगी इसकी, ठीक है। अब ये जो इंपॉर्टेंट लिंक्स है ऑनलाइन नोटिफिकेशन की और एप्लीकेशन ऑनलाइन अप्लाई करने की, ठीक है, ये दोनों हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जहाँ से आप जो है नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं और आवेदन कर सकते हैं। तो अगले से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे indian Army की, भारतीय सेना में जो ट्रेड्समैन की और जो आपके एसएससी जी जो सोल्जर जीडी की और सोल्जर टेक्निकल और सोल्जर क्लर्क की जो वैकेंसी निकली है उसके बारे में। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हम जो है नई नई ड्राइवर की वैकेंसीज और सभी तरह की जॉब्स की अपडेट लेकर आते हैं, ठीक है। तो indian Army भारतीय सेना जो है उसमें अभी जो है एसएससी सोल्जर जीडी, ठीक है, soldier technical, soldier clerk, soldier tradesman, soldier inventory management, ठीक है, तो सभी नर्सिंग वगैरह से जो है अलग अलग डिपार्टमेंट में बहुत सारी वैकेंसी निकली है। अगर हम पे स्केल बात करें तो आपको नोटिफिकेशन दे दिया जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं कि क्या आपको सैलरी मिल जाएगी। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आठवीं पास, दसवीं पास, बारहवीं पास विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें ट्रेड्समैन की वैकेंसी भी है जो आठवीं पास से भराती है, उसके बाद दसवीं पास की वैकेंसी भी है और ट्वेल्थ पास की वैकेंसी भी है, ठीक है। एज लिमिट की बात करें तो साढ़े सत्रह से जो तेईस वर्ष तक के उम्मीदवार इसमें फार्म भर सकते हैं, ठीक है। अगर आपकी एज साढ़े सत्रह है, ठीक है, और आप जो है दसवीं बारहवीं पास है, क्वालिफिकेशन आपका कंप्लीट है, तो आप जो इसमें आवेदन कर सकते हैं। तेईस साल आपकी लास्ट डेट रहेगी, लास्ट उम्र रहेगी आवेदन करने की। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें बहुत ही बढ़िया, नो फीस, कोई भी आपसे पेमेंट नहीं लिया जाएगा, ठीक है। फ्री में आपको जो है फॉर्म भरने दिया जाएगा। तो फ्री में आप नज़दीकी कंप्यूटर ऑनलाइन वाला जहां रहता है उसके बाद जाके आप जो ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। सिलेक्शन सबसे पहले आपकी रनिंग होगी, ठीक है, सोलह सौ मीटर, उसके बाद आपकी हाइट हेड चेस्ट आपकी जाएगी, उसके बाद आपका मेडिकल होगा, फिर रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद आपको सिलेक्शन दिया जाएगा। अप्लाई मोड आपका ऑनलाइन रहेगा, आप कहीं से भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया में आपको कहीं भी जॉब के लिए भेजा जा सकता है, ठीक है। तो आप जो है indian Army में अप्लाई करें, ठीक है। Official वेबसाइट की बात करें तो W W W dot join Indian army dot nic dot in ये आपकी Official वेबसाइट रहेगी। यहाँ पे आप जो है गूगल क्रोम पे जाके इसको सर्च करेंगे तो आपको जो इसकी रिलेटेड अपडेट मिल जाएगी। लास्ट डेट अप्लाई करने की 4 दिसंबर 2020 है। रैली की डेट जो है आपकी 1 दिसंबर से 31 मार्च है, ठीक है। तो उससे पहले आप अपनी प्रिपरेशन कंप्लीट कर लें, ठीक है। अप्लाई करने की 4 दिसंबर आखिरी डेट है और रैली डेट है 1 दिसंबर से जो आपकी 31 मार्च तक। अब ये जो इंपॉर्टेंट लिंक्स है ऑनलाइन नोटिफिकेशन की और एप्लीकेशन ऑनलाइन अप्लाई करने की, ठीक है, ये दोनों हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जहाँ से आप जो है नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं और आवेदन कर सकते हैं। तो अगली वीडियो में जल्द मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।